Hello my dear students, welcome to my YouTube channel V&D Originals. So let's start the video. देख सकते हैं जैसा कि एक बुक में डाइग्राम दिया हुआ है Parts of a Leaf जिसमें Leaf के जो Parts है उनको मेंशन किया हुआ है और साथ ही मेंने एक डाइग्राम भी बनाया है Structure of a Leaf Starch, Stomata, Mainven, Sideven, Clorophyll, Leaf Blade Starch वे पार्ट जो स्टेम से जुड़ा हुआ रहता है उसे हम स्टार्क बोलते है Mainven जो स्टार्क से जुड़ी हुई मिड में Leaf के मिड में एक मोटी लाइन जाती है उसे हम बोलते है Mainven Mainven से होकर जो साइड में निकली रहती है चोटी-चोटी होती है Sideway Leaf का कलर ग्रीन होता है क्यों क्यों क्लोरोफिल सबस्टांस पाया जाता है और इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं Leaf Blade जो प्लेट पार्ट होता है Leaf का उसे हम बोलते है Leaf Blade और इसमें चोट-चोटे जो और अंदर प्रेजेंट रहते हैं चोट-चोटे पौर प्रेजेंट रहते हैं उन्हें हम बोलते हैं Stomata ये कुछ different kinds की Leaf है different types की जो आप देख सकते हैं जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है So I Explained ये ये पार जो की Stem से जुड़ा हुआ रहता है उसे हम बोलते हैं Stark ये जो प्रेजेंट में लाइन है उसे हम बोलते हैं Main Vain और ये जो Side में निकली रहती है ये जो Side में निकली रहते हैं उसे हम बोलते हैं Side Vain और Leaf का Color क्या है? Green क्यूंकि इसमें क्या प्रेजेंट है क्लोरोफिल सबस्टान्स और यह प्लेट पार्ट है उसे हम बोलते हैं लीफ प्लेट इसमें छोटे चो चिद्र है वह प्रेजेंट रहते हैं जिसे हम बोलते हैं स्टोमेटा और स्टोमेटा का फंक्शन क्या है स्टोमेटा है वह गेस का अधन परदान जैसे कि carbon dioxide को वो इन करती है और oxygen का आउट करती है oxygen को बहर निकालती है यह इसका function है लीव को हम food factory करते हैं यह आपको पता ही है food factory क्यों कहा जाता क्योंकि फूर्ड प्रिपरेर करने में काम आती है पोटो सिंथेजिस में ये मेन रोल प्ले करती है वीडियो अगर पसंद आये तो लाइक शेर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो